नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Government Education में। इस वीडियो में हम कवर करेंगे MP SI में जो मैथ्स के क्वेश्चन हैं उनको कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। करीबन आपको जो है ना मैथ्स और रीजनिंग के क्वेश्चन इसमें करीबन 30 क्वेश्चन मिल जाते हैं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ मैथ्स के क्वेश्चन है वो कवर करूँगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, रेशियो का क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया है ए बराबर दिया है 2:3 और बी बराबर दिया है 4:5, तो ए अनुपात बी अनुपात सी का निकालना है। तो देखो जब भी आपको ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएं तो देखो ए अनुपात बी यहाँ पर क्या दिया है 2:3। ओके, तो ए अनुपात बी यहाँ पे दिया है 2:3 और इसकी बात की जाए देखो यहाँ पर जो दोनों में कॉमन क्या है, बी कॉमन है, तो बी के नीचे क्या लिख दो आप, बी का लिख दो। जैसे कि यहाँ पर बात की जाए तो बी अनुपात सी क्या दिया है 4/5 दिया है, तो मैं बी के नीचे 4 लिख देता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ 5 और यहाँ पर कर देता हूँ सी। ओके, तो आप देखोगे यहाँ पर ए बी सी कुछ इस तरीके से आप लिख देना। तो यहाँ पर देखोगे अब आप इसका मल्टीप्लाई इसमें करोगे, फिर इसका मल्टीप्लाई 4 का मल्टीप्लाई 3 में करोगे और फिर 5 का मल्टीप्लाई 3 में करोगे, तो जो है ना वो ए अनुपात बी अनुपात सी का अनुपात निकल आएगा। तो देखो 4 का अनुपात 4 का मल्टीप्लाई में अगर मैं 2 में करता हूँ तो यहाँ पर हो जाएगा 8, और 4 का 3 में करूँगा तो 12, और 5 का 3 में करूँगा तो 15। तो ये कितना हो जाएगा 8 अनुपात 4 अनुपात वो 8 अनुपात 12 अनुपात 15। तो ये जो है इसका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें जो है ना वो रीजनिंग का है, तो हम यहाँ पर रीजनिंग के कवर नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ यहाँ पर मैथ्स के क्वेश्चन कवर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर पूछा गया है कि सबसे छोटी भिन्न जो है स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन है वो आपको निकालना है। तो देखो या तो आप यहाँ से सीधे सीधा 5 का डिवाइड 3 में कर दो, ओके, 9 का डिवाइड 7 में कर दो, 13 का डिवाइड 11 में कर दो, 1:2 होता है 0.5। या आप देखो वैसे आप करोगे अगर रेशियो जो है ना ये नीचे का जो हर दिया है अगर सभी भिन्न का समान हो तो आप उनका एलसीएम लेके ना आए और जितना एलसीएम आए सबका मल्टीप्लाई कर दो। पर यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं सीधा डिवाइड कर देते हैं। देखो 0.5 यहाँ पर अगर बात की जाए मैं 3:5 है तो दशमलव ला के यहाँ पर यानी ये कितना हो जाएगा 0.6 हो जाएगा। तो इसी तरीके से मैं देखो पहले का आ जाएगा 0.6, दूसरे का क्या आ जाएगा 9 7 63, तो यहाँ पर 0.7 कुछ आ जाएगा। तो यहाँ पर हम एक्सप्रोक्स वैल्यू नहीं ले रहे हैं। ओके, 13 का डिवाइड करोगे 11 में यानी 110 में, तो 13 8 104, और यहाँ पर 1/2 कितना आ जाएगा 0.5। तो 0.5 जो है ना वो सबसे छोटी इकाई है, बात की है छोटी फ्रैक्शन है, भिन्न है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे बोला गया है कि 280 रुपये प्रति किलोग्राम की 7 किलोग्राम चाय को 240 रुपये प्रति किलोग्राम की 9 किलोग्राम चाय के साथ मिलाया जाता है, तो मिश्रित चाय का औसत मूल्य क्या होगा। ओके, तो ये जो है एक अलग है और इसका जो है वो अलग है, तो इन दोनों को अगर मिक्स कर दिया जाए तो उनकी जो औसत प्राइस है, औसत मूल्य है वो क्या है। तो आप जब भी ऐसे क्वेश्चन हो तो आप क्या करोगे कि जो 280 है तो 280 में 7 का मल्टीप्लाई करोगे और 240 में 9 का मल्टीप्लाई करोगे, इनका मल्टीप्लाई करके दोनों को ऐड कर दोगे तो यहाँ पर देखोगे कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा 0 8 7 56, 5 और 7 दूनी 14 और 19। ओके, 1960 ये हो गया। और यहाँ पर ये 9 चौक 36, 9 दूनी 18 और 3 21, तो ये हो जाएगा 0 2 1 4, तो ये हो जाएगा 4120। 4120 आ गया। पर यहाँ पर जो शक्कर वो चाय है, सॉरी चाय, तो ये कितनी, एक 7 है और एक 9 kg है, तो इनको दोनों को मिला के नहीं, इनको देखोगे आप तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 16। तो 16 का डिवाइड कर दोगे तो इनका औसत मूल्य निकल आएगा। तो देखो मैं 4 से काट देता हूँ, 4 1 4, 4 3 12, 0, 4 4 16 और 4 दूनी 8, 4 5 20 और यहाँ पर ये कितना हो जाएगा 30, 4 7 28 और यहाँ पे 5 20 बचेगा और 4 5 20, यानी ये हो जाएगा 257.5। इसका आंसर आ जाएगा ए ऑप्शन। ओके, तो यहाँ पर पहले आपको इसका मल्टीप्लाई कर देना और इसका इसमें मल्टीप्लाई कर देना 9 का 240 में, दोनों को ऐड करके नहीं, और जितनी किलोग्राम शक्कर है टोटल मिला के उसका डिवाइड कर देना, तो उसका जो है औसत मूल्य निकल आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये जो है आप देख रहे हो, find the value of 9p2। तो ये जो है परम्यूटेशन का क्वेश्चन है और पहले तो आपको इसकी फॉर्म जो है ना वो पता होना चाहिए कि NPR equal to क्या होता है, factorial n upon n minus r factorial, ये होता है। ओके, तो इसका ये आप कैसे करोगे, देखो किसी भी फैक्टोरियल के आपको वैल्यू पता होगी, जैसे फैक्टोरियल 1 की क्या होती है, 1 होती है, और अगर मैं फैक्टोरियल 2 की बात करूं तो फैक्टोरियल 2 होता है 1 into 2 equal to 2 हो जाएगा। फैक्टोरियल 3 क्या हो जाता है, 3 into 2 into 1 बराबर 6। ऐसी अगर फैक्टोरियल 4 करोगे तो 4 into 3 into 2 × 1, तो इसका जो मल्टीप्लाई है वो हो जाएगा। तो इस तरीके से ये है ना फैक्टोरियल को एक्सप्लेन करते हैं। अब यहाँ पर जो है वो 9p2 दिया है, तो आप देखोगे यहाँ पर देखो फैक्टोरियल 9 ये हो गया अपॉन 9 माइनस 2 का फैक्टोरियल। तो आप देखोगे यहाँ पर ये कितना हो जाएगा 7 का फैक्टोरियल, ऊपर जो है वो 9 का फैक्टोरियल, नीचे है जो वो 7 का फैक्टोरियल है। तो मैं यहाँ पर देखो क्या करने वाला हूँ, 9 को जो है क्या लिख सकता हूँ 9 इंटू 8 इंटू फैक्टोरियल 7, और नीचे फैक्टोरियल 7 है तो 7 से 7 कट जाएगा, तो कितना आ जाएगा नॉट 72 यानी 72। अब ये तो हो गया एक तरीके से जो बेसिक मेथड होता है। अब मैं आपको एक ऐसा मेथड बताता हूँ कि देखो 9p2 है तो आपको क्या करना है, ये 2 है तो यहाँ पर आपको क्या करना है 9 इंटू 8 ये कर देना है, सीधा सीधा 72 आ जाएगा। अगर 3 है यहाँ पर तो 3 का क्या करोगे 9 इंटू 8 इंटू 7 कर दोगे तो 3 का आ जाएगा। तो आप जो है ना ये वाला जो है ना एग्जाम में अप्लाई कीजिएगा, जो मैंने शुरुआत में बताया वो मत कीजिएगा, वहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा, तो आप ये वाला याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ने एक व्यापार की शुरुआत में 21,000 रुपये की पूंजी निवेश की तथा कुछ समय के बाद बी ने 36,000 रुपये निवेश कर उस व्यापार में शामिल हो गया। यदि वर्ष के अंत में प्रत्येक को समान लाभ प्राप्त हुआ तो बी कितने महीने बाद व्यापार में शामिल हुआ। तो देखो दोनों का जो लास्ट में जो रिजल्ट आया है वो क्या आया है, प्रत्येक का समान लाभ हुआ है। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, देखो ए द्वारा जो है ना वो कितना 21,000 लगाए गए थे और वर्ष के अंत तक यानी 12 महीने में। आगे इन दोनों को बराबर कर देता हूँ बी की, क्योंकि यहाँ पर जो है वो लाभ दोनों का समान मिल रहा है। तो ये कितना 36,000 इसने निवेश किए हैं और कितना, तो देखो इसने कुछ महीने बाद निवेश किया है तो 12 में से माइनस कर देता हूँ एक्स, यानी एक्स जो है वो कुछ महीने बाद ट्राई किया है। 12 में से एक्स घटा दूंगा तो जो कुछ महीने ट्राई किया वो निकल आएगा। तो दोनों का बराबर है, दोनों का समान लाभ हुआ है, इसलिए मैंने बराबर कर दिया। तो आप देखोगे 3 0 से यहाँ पर 3 काट देता हूँ और 12 3 36 और 3 7 21। ओके, तो ये कितना आ जाएगा 7 = 12 माइनस एक्स। तो एक्स इधर ले जाता हूँ, इधर ले जाता हूँ, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा 12 में से 7 जाएंगे तो 5। तो 5 वर्ष जो है ना वो बाद निवेश किया है, इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन। बाकी आप देख सकते हो, देखो यहाँ पर जो है ना वो 21 में मान लेता हूँ, देखो 3 0 हटा देता हूँ, ये कितना वर्ष के अंदर यानी पूरी साल इसने निवेश किया है। और यहाँ पर कितना ये 36,000 है तो 36 ले लेता हूँ, यानी ये 5 वर्ष अगर आपको वेरीफाई करना है तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर 12 में से अगर 5 घटाओगे तो 7 आएगा, तो 7 का मल्टीप्लाई जब आप इसमें करोगे और इसका दोनों का जो है ना वो बराबर होगा। तो ऐसे भी आप सॉल्व कर सकते हो अगर आपको मेथड नहीं आता है। बाकी आपको ये ऑप्शन हर एक में अप्लाई करना पड़ेगा, पर आप ऑप्शन सिंपल से क्वेश्चन है, आप सॉल्व कर सकते हो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कार 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलते हुए एक निश्चित दूरी को एक घंटे में तय करती है। एक अन्य कार जो 40 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है को इसी यानी इस दूरी को तय करने में कुल कितना समय लगेगा। यानी जो कार जो 60 किलोमीटर से चल रही थी उसी दूरी को कितने घंटे में जो है वो अन्य कार जो है 40 किलोमीटर प्रति घंटा से दूरी तय कर लेगी। तो सबसे पहले तो आपको क्या होगा कि आपको दूरी पता होना चाहिए। अब दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। देखो यहाँ पर जो पहली है उसका स्पीड भी दिया है और टाइम भी दिया है, तो आप पहले से क्या है उसकी डिस्टेंस निकाल सकते हो। तो देखो 60 इंटू 1 घंटा यानी ये हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा 60 किलोमीटर। देखो यहाँ पर घंटे है, यहाँ पर घंटे है, तो घंटे घंटे कट जाएंगे, ये 60 किलोमीटर जो है ना वो दूरी आ जाएगी। तो डिस्टेंस कितनी आ गई 60 किलोमीटर, इसकी स्पीड कितनी है 40 किलोमीटर प्रति घंटा से, तो यहाँ पर टाइम निकल आएगा। टाइम बराबर क्या होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस हो गई 60 किलोमीटर और यहाँ पर बात की जाए 40 किलोमीटर प्रति घंटा की जो है ना वो स्पीड है, तो किलोमीटर से किलोमीटर कर जाएगा, घंटा ऊपर पहुँच जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा 3/2। तो 3/2 घंटे इसको लगेंगे जो है वो 60 किलोमीटर की दूरी को तय करने में अन्य कार को। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये एक कमरे की लंबाई और उसकी चौड़ाई से 3 मीटर अधिक है। यदि कमरे के फर्श का क्षेत्रफल 70 मीटर वर्ग है तो फर्श का परिमाप क्या होगा। यहाँ पर बोला गया है कि कमरे की लंबाई यानी लेंथ जो दी है वो उसकी चौड़ाई से 3 मीटर अधिक है, यानी मैं चौड़ाई में 3 ऐड कर दूंगा तो ये दोनों बराबर हो जाएंगे। और आगे क्या बोला गया है कि इस फर्श का क्षेत्रफल यानी लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर होता है क्षेत्रफल, किसी भी या वर्ग, वो वर्ग का मान लो या आयत का मान लो, क्योंकि कमरा जो है ना वो फर्श का क्या होता है एक तरीके से आयत होता है, यहाँ पर फर्श का दिया है, तो जो है ना L into B बराबर हो जाएगा 70, और यहाँ पर क्या दिया होता है 3 प्लस बी ये दिया था। तो मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ कि जो लेंथ की जगह क्या रख देता हूँ, ये रख देता हूँ यहाँ पर उठा के, तो ये कितना हो जाएगा 3 plus B into B equal to 70 ये हो जाएगा। तो यहाँ पर देखोगे आप ये हो जाएगा b square plus प्लस का 3b minus का 70 इक्वल टू 0, ये आ जाएगा। अब देखोगे आप यहाँ पर कि माइनस प्लस की जो वैल्यू रहती है उसमें बड़ी के साथ माइनस आता है, छोटी के साथ प्लस आता है। पर यहाँ पर जो अपन क्षेत्रफल निकाल रहे हैं तो आप क्या करो, दोनों का एक तरीके से प्लस ही मानोगे, क्योंकि कोई भी क्षेत्रफल जो होता है वो नेगेटिव नहीं होता है। तो आप इसके रूट निकालोगे तो क्या हो जाएगा, इसके रूट जो निकालोगे वो आ जाएगा 7 × 10। ओके, देखो 10 में से 7 जाएंगे तो प्लस का 3 बचेगा और 10 का 7 से मल्टीप्लाई करोगे तो 70 हो जाएगा। तो यहाँ पर जो रूट निकले वो निकले 7 और 10। अब यहाँ पर बोला जाएगा कि क्या परिमाप निकालना है। किसी भी परिमाप क्या होता है, लंबाई प्लस चौड़ाई और इसका दोगुना होता है। तो देखोगे आप यहाँ पर 17 और प्लस 10 कितने, 7 प्लस 10 कितने हो जाएगा 17, और 17 का 2 में मल्टीप्लाई करोगे यानी 17 दूनी 34, तो 34 मीटर जो होगा वो इसका परिमाप हो जाएगा। इसका आंसर आएगा कितना, सेकेंड ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2 वर्ष पूर्व परिवार की औसत आयु 18 वर्ष थी जिसमें 8 सदस्य थे। एक बच्चे के जन्म होने के बाद परिवार की वर्तमान आयु अभी भी समान है। बच्चों की वर्तमान आयु ज्ञात करना है, यानी बच्चा जो हुआ है बच्चे की उसकी वर्तमान आयु क्या होगी। तो देखो सबसे पहले तो आप क्या करो, जो 8 सदस्य हैं उसकी जो है ना वो आयु निकाल लो टोटल। तो यहाँ पर देखोगे आप 18 का मल्टीप्लाई जब आप 8 से करोगे तो कितना हो जाएगा, 8 8 64, 6 और 8 6 14। पर आप देखोगे यहाँ पर ये 2 वर्ष पूर्व की है और यहाँ पर क्या वर्तमान, आपको वर्तमान से ऐड करना है। तो देखो 8 सदस्य है, 2 वर्ष पूर्व की है, अगर 2 वर्ष बाद की बात करेंगे तो 8 सदस्य की कितनी हो जाएगी, 16 हो जाएगी, क्योंकि हर सदस्य की जो है ना वो 2-2 साल बढ़ेगी। तो 8 दूनी 16, तो 16 इसमें ऐड करोगे आप तो कितना हो जाएगा 0, यानी 160। 160 जो हो गई वो 8 सदस्यों की हो गई वर्तमान आयु। अब यहाँ पे क्या बोला गया है कि एक बच्चा जन्म के बाद परिवार की जो वर्तमान आयु है वो सेम रहती है, औसत आयु। तो आप देखोगे यहाँ पर औसत आयु कितनी थी, 18 वर्ष थी, लेकिन अब क्या सदस्य कितने हो गए हैं, एक सदस्य ने जन्म ले लिया है, पहले थे 8 अब हो गए हैं 9, तो 9 का मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना हो जाएगा, 9 8 72, 7 और 9 7 16, यानी 162। अब पहले थी इतनी, अब हो गई इतनी, क्योंकि अब जो है ना नया सदस्य जुड़ गया है। तो आप देखोगे यहाँ पर कितना 2 का डिफरेंस आ रहा है। तो जो बच्चे की वर्ष की जो वर्तमान आयु कितनी है, 2 वर्ष। इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन। ओके, तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। जो लोग हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कुछ इस तरह का रेड बटन दिया होगा और एक बेल आइकन दी होगी, उस पर भी क्लिक कर लें, जिससे कि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।